नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है टेक्नलोजी किटा चैनल में और आज इस वीडियो में मैं यही आप लोगों को बताने वाला हूं कि हम लोगों ने एक नया कोर्स जो है वो स्टार्ट कर दिया है और उस कोर्स का जो नाम है वो है बेसिक कंप्यूटर कंप्यूटर जो है बेसिक कंप्यूटर जो है इसलिए स्टार्ट किया है क्योंकि दोस्तों हर चीज को स्टार्ट से शीखना बहुत ज़्यादा जरूरी और बहुत सारे ऐसे लोग है जो हिंदी में कंप्यूटर को सीखना चाहते हैं कंप्यूटर जो है वो है क्या एक सब्द को समझना ही जरूरी होता है अगर आप लोग эпृट को समझ्के.." तो आप लोगों को कभि भी रटने की जरूरत नहीं है.. पहली बाद में आप लोगों को बता देताहूं की किसी भी concepts को computer के अंदर रटने की ज़रूत नहीं है, आसान भासा में अगर हम लोग देखे कि computer क्या होता है, computer एक electronic machine है, इतना आप लोग समझ सकते हैं, अब बात आती है electronics की, electronics होते क्या है, electronics एक semiconductor devices है, अगर हम लोग देखे कि electronics है क्या है, तो electronics एक semiconductor devices होते हैं, और उनी से मिलकर बना होता है computer, यह एक motherboard है, और इस पर छोटी-छोटी chips लगी वी है, यहाँ पर देखे, ICs वगरा लगी वी है, यहाँ पर capacitors लगे वे हैं, यह इन चीजों से मिलकर बना है computer, electronics वाली चीजों से मिलकर बना है computer, computer को हम लोग यह नहीं कहते कि सिर्फ हम लोग जो computer चलाते हैं, जिसमें हम लोग program लिखते हैं, यह हम लोग word, excel, powerpoint की जो चीज़े design करते हैं, वो ही computer, ऐसा नहीं है, computer यह भी computer है, अगर हम लोग देखें, तो यह भी computer है, अगर हम लोग देखें, कि हमारा laptop है, अगर हम लोग देखें, कि हमारा laptop है, तो यह भी computer है, और mobile अगर हम लोग दे है इल्लेक्ट्रोनिक का मतल अगल आगे पड़ेंगे जरूर आप लोगों को बताऊगा अब बात आप लोगों को समझ या गई कि जाने जाता है वह input devices है एंटर लेगा नहीं data को take करेगा यह लेगी और उस पर process करेगी ठीक है process करने के बाद आप लोग result आते हैं This exists for an email through the past ये तो एक electronic machine है जो data को accept करती है उसу data पर process करती है उस data को store करती है और उस data पर और calculation करके आप लोगों को output देती है is a computer, it is a computer, इसे हम लोग computer कहेंगे, computer जो है सिर्फ logical चीजों को ही नहीं देखता है, arithmetic operations भी perform करता है, conditional performance करता है, यनि कि अगर हम लोग artificial intelligence में भी आजकल computer आ गया है, आप लोगों को पता है, तो बहुत सारी ऐसी चीजे हैं, जो आप लोगों क सीखना जरूरी है, और basic computer course मैंने इसलिए चलाया है, क्योंकि बहुत सारी users हैं, जिन्होंने मुझे demand की है, कि हमें basic computer course सीखना है, और अगर जो इस channel के मात्यम से सीखेगा, उसे हर वो चीज, जो है वो छोटी-छोटी चीजे आप लोगों को बताई जाएंगी, ताकि आप ल लोगों को computer की generations क्या होती है, कहां से computer start हुआ था, कौन सी सिखन में, क्या चीज आई थी, और क्यों आई थी, इसका reason क्यों का reason है, वो आप लोगों के पास होना चाहिए, क्योंकि अगर आप लोगों के पास क्यों है, तो आप लोगों के पास हर वो चीज है, जो आप लोग चाहते हैं कि मैंने ये computer में क्यों लिखा ठीक है अगर आप लोग क्यों करेंगे मुझे comment के जरीए जरूर बताईएगा कि आप लोगों को जो चीज़े समझ में नहीं आई तो computer के जो definition है वो मैंने बता दिया आप लोगों को एक electronic machine है जो data को लेती है store करती है process करती है output में result आप लोगों को देती है different type के operation उसपर perform करती है उस data के उपर data यहापर क्या होता है आप लोगों के दौरा input किया गया data वो किसी भी format में हो सकता है चाहे वो human voice हो सकती है चाहे वो आप लोगों का weight हो सकता है जैसे आप लोग तराजू पर किसी भी चीज को तोनते हैं तो वो भी computer में लिया जा सकता है fingerprints भी एक data है उस पर भी process कर सकती है human voice भी डाटा है जो capturing है वो भी डाटा है तो data किसी भी format में हो सकता है उसका कोई वो नहीं है उस data को लेती है और उस पर process करती है उस data को store भी करती है और उस data पर process करके आप लोगों को output भी देती है तो यह electronic machine है ठीक है तो इतनी बात समझ में अगई computer के definition अब बात आती है कि computer course में हम लोगों को क्या-क्या सीखना है computer course में हम लोगों को input devices सीखने है output devices सीखने है network हम लोगों को सीखना है और basic software जो होते हैं वो हमारी चली ही रहे है जैसे के Excel चल रहा है और जो operating system है वो कैसे आप लोगों को जो है computer को चलाना है shutdown कैसे करना है start कैसे करना है configurations कैसे check करने है वो सभी बाते जो है स्पोर्स में मैं आप लोगों को बताने की कोशिस करूँगा computer की generations क्या होती है वो भी बताऊंगा जो software जो normal software होते हैं जैसे की paint है wordpad है और notpad है यह सभी चीज़े बताऊंगा इनसे advance version की जो चीज़े हैं वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा तो computer जो है इसी सीखना बहुत जादा जरूरी भी बन चुका है तो आप लोगों को समझ में आ गया अब बात करते हैं hardware devices की hardware devices में बहुत सारे चीज़े हैं जो आप लोगों को सीखना भी है और आप लोगों को आने भी चाहिए देखिए यह hardware है मदरबोड है वह hardware है मैंबोड भी बोलते है मदरबोड भी बोलते हैं यहां पर लोगों का जो सीखना हो चैक पर लगता आप लोगों का और मैं इंस्टोलेशन भी है हो सकेगा तो मैं इंस्टोलेशन की बताऊंगा की computer नप्रश है कैसे करते हैं आज के लिए इतना ही धन्य झाल बाल